नमस्कार, एनजीएन में आपका स्वागत है। शख्सियत के एक खास पड़ाव में हम आ चुके हैं और हमारे साथ एक खास शख्सियत है, Dr Arvind Agarwal. सामान्यतः आपका घर कैसा होगा इसका पता चलता है कि आपका गेट कैसा है, शरीर कैसा होगा आपका वो पता चलता है कि आपके दांत कैसे हैं। दा-, शरीर का एंट्री पॉइंट दांत है। हाँ, गोल्ड मेडलिस्ट है Dr Arvind Agarwal और उनकी गुजरात में सबसे शानदार डेंटल के तौर पे ये करियर है, लंबा करियर है। हम उनके साथ बात करेंगे। सर, आपका NGN news में स्वागत है। ये डेंटल को आप कैसे देखते हैं? समय के साथ बहुत सारी चीज़ें बदली।
सही बताया आपने। अ, मैं doctor Arvind Agarwal, dental oral and maxillofacial surgeon हूँ। अ, पिछले 27 साल से ahmedabad में प्रैक्टिस करता हूँ। एक क्लिनिक हमारा यहाँ शिवरंजनी चार रास्ता पे सैटेलाइट पे है और दूसरा शाहीबाग में है। और डेंटल का मैं बोलूँ तो, अ, बहुत ज़्यादा चेंज आया है अब, जैसे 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 ज़माना चेंज हो रहा है। आपको पता होगा कि पहले डेंटल मतलब लोगों को यही था कि सिर्फ दांत, अ, के डॉक्टर के पास जाओ, दांत में दर्द हो रहा है, दांत निकलवा दो। दोस्तों, अब पूरी जर्नी अगर देखने जाए तो बहुत कुछ चेंज आया है। अब लोग ये नहीं सोचते कि दांत में दर्द है तो उसको निकलवा दो। पहली बात तो दांतों के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंस लोगों ने देना चालू किया है। अ, लोग उस चीज़ के लिए, अ, बहुत सारी Treatment जो हैं वो सब एक्सेप्ट करने लगे हैं। पहले डेंटल Treatment मतलब ऐसा समझा जाता था कि भाई जो भी कॉस्मेटिक डेंटल Treatment है या दांत बचाने की Treatment है, लोग ये मानते थे कि ये तो सिर्फ अमीरों का काम है, मगर नहीं, अब ये ऐसा है कि अलग-अलग Treatment जो इकोनॉमिकल, अ, रेट से लेके अच्छे से अच्छी Treatment सभी अवेलेबल है। तो डेंटल, अ, फील्ड में बहुत डेवलपमेंट हुआ है, नए-नए रिसर्च हुए हैं और, अ, इंडिया में भी पूरा वर्ल्ड जो है वो इंडिया की तरफ देख रहा है डेंटल फील्ड के लिए, क्योंकि बाहर दोस्तों मैं सही बताऊं बहुत ही महंगा है डेंटल Treatment. छोटे से छोटी चीज़ भी बहुत महंगी है, जबकि हमारे देश में इंडिया में सेम क्वालिटी, इंटरनेशनल क्वालिटी की Treatment जो है बहुत ही रीजनेबल रेट पे मिलती है।
सर, दांत की जो समस्या है खासतौर से गुजरात में एक बड़ा सवाल है। लोगों के मुंह नहीं खुलते, आवाज़ नहीं निकलती, खा नहीं पाते, तीखा नहीं लग, ए, बहुत तेज़ी से लगता है, जलन होती है।
ये इसको आप कैसे देखते हैं?
अ, ये बहुत ही सही क्वेश्चन पूछा है आपने कि अ, वैसे तो पूरे इंडिया में ही आपको पता होगा गुटखा के चलन जो है, सिगरेट स्मोकिंग है, सुपारी खाना है, वो बहुत ज़्यादा चल चलन है हमारे यहाँ पे। खास करके गुजरात में कुछ इलाके ऐसे हैं जैसे कि सौराष्ट्र गिन लो, अहमदाबाद, सूरत, इन सब जगह पे भी ये जो मसाले का जो चलन है जिसके अंदर लोग खाना खाने के बाद में फ्रेश होने के लिए भी पहले तो पान खाने जाते हैं, मगर फिर धीरे धीरे उनको लत लगती है, उसके अंदर तम्बाकू होता है। तो दोस्तों ये जो और सौराष्ट्र में उसको मावा भी बोलते हैं, ओके। सो ये जो लोगों को उसकी खाने की आदत पड़ जाती है और उसके बाद में वो उसको छोड़ नहीं सकते। कई लोगों का तो मैंने ये देखा है कि वो इवन रात को सोने के टाइम पे भी वो सुपारी या मावा गाल में दबा के सोते हैं। कई लोग बोलते हैं मुझे प्रेशर नहीं आता इसलिए मुझे सुबह खाना पड़ता है, पर धीरे धीरे ये चीज़ अल्टीमेटली उनको उसकी आदी बना देती है। और जब ये बहुत ज़्यादा आदत पड़ जाती है तो उसके बाद में आपके गाल जो होते हैं वो उसके अंदर के जो स्नायु होते हैं वो जकड़ जाते हैं, उसको हम बोलते हैं ओरल submucous fibrosis. तो ये दोस्तों एक बहुत ख़राब रोग है क्योंकि इसका ट्रीटमेंट जो है बहुत मुश्किल है। मतलब अगर आप धीरे धीरे ओरल submucous fibrosis के शिकार होते तो आपका मुंह धीरे धीरे पहले तो तीन उंगली जाता होता है, फिर दो उंगल, फिर एक उंगल, अल्टीमेटली ये हालत होती है कि भाई वो व्यक्ति जो है वो चमची से भी खाना खाना उसके लिए दुश्वार हो जाता है। वो submucous fibrosis जो है वो सिर्फ गाल के स्नायु नहीं, लेकिन धीरे धीरे फिर उसके जो गले के स्नायु है वो भी जकड़ जाते हैं। तो अल्टीमेटली उसका बोलना भी जो है वो चेंज हो जाता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये ओरल submucous fibrosis जो है वो it's a sort of pre cancerous lesion, okay, but ज़रूरी नहीं है प्री कैंसर मतलब बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं कि भाई वो कैंसर हो ही गया, बट येस अगर आप उसके बाद में भी ये आदत आपकी चालू रखते हो तो डेफिनेटली कई केसेस में ये कैंसर के, मुंह के कैंसर में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो ओरल submucous fibrosis की ट्रीटमेंट अवेलेबल है, हालांकि ऐसा है कि उसमें बहुत तपस्या करनी पड़ती है वो ट्रीटमेंट में, शुरुआत में दवाइयों से है, और हाँ ये भी है कि ओरल submucous fibrosis अगर होता है तो वो व्यक्ति फिर धीरे धीरे उसको तीखा तला हुआ खाना भी उससे बर्दाश्त नहीं होता, मामूली सा तीखा वो नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो लेकिन अब मॉडर्न साइंस में इसकी भी ट्रीटमेंट अवेलेबल है। दवाइयों से शुरुआत में हम कोशिश करते हैं, कई बार दवाइयों से नहीं आयुर्वेदिक इलाज होता है, बट मेरा अभी तक का जो सत्ताईस अट्ठाईस साल का जो एक्सपीरियंस है वो ये कह रहा है कि ये सब जो चीज़ें हैं वो अल्टीमेटली थोड़ी बहुत मात्रा में कुछ फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन अल्टीमेटली फिर अगर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है तो आपको उसकी सर्जरी करवानी पड़ती है। सर्जरी भी ऐसा है कि उससे बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। आजकल लेज़र सर्जरी अवेलेबल है और बाहर से अगर आप यंग है और आप चाहते हो कि बाहर से आपके कोई भी चीरा नहीं लगना चाहिए तो मुंह के अंदर से भी हम सर्जरी करके आपका मुंह खोल सकते हैं।
और लेकिन हाँ, इसमें भी आपको फिर मुंह खोलने की कंटिन्यूस एक्सरसाइज करनी पड़ती है, तब जाके आपका जो मुंह का ओपनिंग है वो मेंटेन रह सकता है।
सर, डेंटल में एक बड़ा नए कॉन्सेप्ट्स आए हैं, ब्यूटिशियंस के तौर पे भी डेंटल हो गए हैं, डायमंड लगते हैं, तमाम आप एडवर्टाइजमेंट देखिए उसमें चमकते हुए दांत दिखते हैं मोती जैसे, वो होते नहीं हैं।
सही बात है आपकी, अ, लेकिन ऐसा है कि अ, पहले लोग दांतों के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे या cosmetically they were not very much active, but अब क्योंकि मॉडर्न ज़माना है, आपकी फेस वैल्यू जो है वो तो पहले भी था, जो कि, कि फेस वैल्यू से ही first impression is the last impression जो बोलते हैं, तो आपकी अगर परफेक्ट स्माइल होती है तो एक पॉजिटिविटी सामने वाले के मन में आती है। तो अब कॉस्मेटिक डेंटिस्ट्री भी बहुत चर्चा में है और कॉस्मेटिक डेंटिस्ट्री में स्माइल डिज़ाइनिंग का कॉन्सेप्ट आया है, जिसके अंदर अगर आपके टेढ़े मेढ़े दांत हैं या कई बार आपकी गम लाइन ठीक नहीं होती है, थोड़े डार्क दांत होते हैं, ब्राइट स्माइल नहीं होती है, तो इन सब के लिए कई ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं जिसमें स्माइल डिज़ाइनिंग। और ये मैं आपको बता दूं कि आजकल because of computer, पूरा आप भी मानोगे कि ये पूरा कंप्यूटर वाला युग है, तो उसके अंदर इतने अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर आए हुए हैं स्माइल डिज़ाइनिंग के कि जिससे कि because of artificial intelligence and this new technologies we can predict the result. अब प्रेडिक्टेबल रिजल्ट्स का ज़माना है। पहले ऐसा था कि सिर्फ वो बनाने वाले के हुनर में था और उसके बाद में कैसा बनेगा वो पहले से डिसाइड नहीं कर सकता था। अब हम पेशेंट्स को पहले से ही, क्योंकि कंप्यूटर के थ्रू हम बता सकते हैं कि देखिए अभी आपकी स्माइल ऐसी है, हम अगर आपकी स्माइल डिजाइनिंग करते हैं या ब्लीचिंग करते हैं या कोई कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट करते हैं तो बाद में आपकी स्माइल ऐसी होगी। तो patient have that vision and then patient gets convinced और पेशेंट को भी हमारे पर विश्वास होता है। तो that is called smile designing. Yes, cosmetic dentistry में और भी कई चीज़ें हैं, जैसे कि ब्रेसेस, जिसमें अगर आपके टेढ़े मेढ़े दांत हैं तो अलाइनर्स के तो पहले लोग वायर बांधते थे, अब अलाइनर्स जो कि ट्रांसपेरेंट अलाइनर्स होते हैं जिसमें कि आपको सामने वाले को कुछ पता नहीं चलता आपने कुछ पहना हुआ है, ग्रेजुअली आपके दांत आप सीधे कर सकते हो, दांतों के बीच में कोई गैप है तो उनको आप बंद करवा सकते हो। अगर कोई दांत टूटा फूटा है या पीला है या आपकी स्माइल जो है थोड़ी ब्राइट नहीं लग रही है तो आजकल ब्लीचिंग जो कि दांतों को नुकसानदेह नहीं होता है उस तरह के ब्लीचिंग एजेंट्स भी आए हुए हैं। और वीनियर्स, लेमिनेट्स, जिससे कि आप, आपने देखा होगा हॉलीवुड स्माइल या बॉलीवुड स्माइल जो होती है, आपने सही बताया कि जो भी हमारी हीरोइंस हैं या हीरोज़ हैं जिनके दांत आपको एकदम लाइन बंद पंक्ति बंद लगते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि भाई वो उनके नेचुरल, हालांकि होते तो नेचुरल दांत ही है, लेकिन उसके ऊपर फिर पूरा एक कोटिंग आता है जिससे कि उनके स्माइल एकदम पिक्चर परफेक्ट लगते हैं। ऑल this things, ये सारी चीज़ें अब मॉडर्न साइंस में अवेलेबल है और विश्वास कीजिए ये सब कोई दांतों को नुकसान नहीं पहुंचाती है। हमारे मन में ये भ्रम हो रखा है कि भाई कोई भी दांत की ट्रीटमेंट करवाना मतलब वो नुकसान पहुंचाता है कि नहीं। डेंटल साइंस जो है वो भी पेशेंट्स को ध्यान में रख के ही किया जाता है, रिसर्च किया जाता है। तो जो भी ट्रीटमेंट होती है उसके मामूली से मामूली साइड इफेक्ट कोई हो सकते हैं तो, और वो भी हम पेशेंट को पहले समझा के ही उसके बाद में करते हैं।
लाइफ स्टाइल में एक बड़ा चेंज आया है, वो एक dentist के तौर पे आपको किस तरह के नए चैलेंजेस देता है पेशेंट्स को लेके, क्योंकि आपका खान पान बिगड़ा है, आपका लाइफ स्टाइल बिगड़ी है, जो सामान्य तरीके थे वो सब बदल गए और अंत में सब कुछ जाना तो दांत से ही है।
अजीत जी बिल्कुल सही बताया। मॉडर्न साइंस आया, मॉडर्नाइजेशन हुआ, तो देखो हर एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, right? There are positive and negative sides of the coin. तो नई सहूलियत हुई, नए साइंस के हिसाब से आपको बहुत ज़्यादा आरामदेह ज़िंदगी मिली है, लेकिन उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी साथ में आए हैं। आपने बताया उस तरह से कि जो हमारा खाना पीने का चेंज हुआ, पहले हमारे पुराने ज़माने के लोग थे वो रॉ चीज़ में ज़्यादा बिलीव करते थे, राइट? कच्ची कच्ची मूली है, गाजर है, वो शेरडी है, तो ये सब लोग पहले दांतों से चबा सकते थे, दातुन चबाते थे, जिससे कि उनके मसूड़े और दांत ज़्यादा मजबूत होते थे। उनका खाना भी बहुत चॉकलेट वाला या चिकना या ऐसा नहीं होता था होता था जिससे कि वो दांत के ऊपर चिपका रहे। फाइब्रस फूड का पहले ज़्यादा चलन था। जैसे जैसे हमारा साइंस डेवलप हुआ, जैसे जैसे सिविलाइजेशन आगे बढ़ी, तो वैसे वैसे खाने पीने की हैबिट्स में भी चेंज आया। लोग पिज़्ज़ा, बर्गर, पास्ता, मैदे वाली चीज़ें ये सब ज़्यादा खाने लगे। तो उसकी वजह से चॉकलेट्स, आइसक्रीम्स, उन सब चीज़ों की वजह से जो दांतों में जो एक नेचुरल क्लिनजिंग मैकेनिज्म था, जो मसूड़ों की एक्सरसाइज हो सकती थी पहले कच्चा चबाने में, तो वो चीज़ें बंद हो गई या कम हो गई। उसकी वजह से लोग दांत और मसूड़े कमज़ोर होने लगे। दांतों के अंदर जो चिपका हुआ पदार्थ होता है वो, साथ में मुंह में हमारे बैक्टीरियाज रहते हैं, साथ में सलाइवा, तो ये सब चीज़ें एक आइडियल मीडियम बन जाती है बैक्टीरिया को ग्रो करने के लिए, और फिर धीरे धीरे दांतों में कीड़ा लगना शुरू होता है। तो दोस्तों एक तो ये लाइफस्टाइल चेंज हुआ, दूसरा कि लोग ब्रश, लोगों को इतनी बिजी शेड्यूल हो गया है, पहले लोग दातुन वातुन चबाते थे, अब I can understand कि भाई दातुन चबाना वो सब शायद हमको बड़ा बोझिल लगे, लेकिन दो टाइम ब्रश करना सुबह को रात को, अब ये बहुत ज़रूरी हो गया है। डेंटल फ्लॉसिंग, वो शायद हमारे देश में बहुत कम लोगों को मालूम है कि डेंटल फ्लॉस नाम की कोई चीज़ होती है, जो कि एक स्पेशल टाइप का धागा होता है जिससे कि हम दो दांत के बीच में अच्छे से साफ कर सकें। और ये मित्रों आपको गूगल पे, यूट्यूब पे उनके वीडियोस मिल जाएंगे। तो मैं ये चाहूँगा अगर आप दिन में एक बार प्रॉपर डेंटल फ्लॉसिंग कर सकते हैं तो उससे आपके दांतों की आधी बीमारियां दूर हो जाएगी, क्योंकि आप कितना भी अच्छे से ब्रश करें, दिन में दो बार ब्रश करें, लेकिन वो सिर्फ आपके बाहर के सरफेस को और चबाने वाले सरफेस को क्लीन कर पाएगा। जो दो दांत के बीच में जो सरफेस है वो कभी भी ब्रश से साफ नहीं हो सकता और वहीं से मैक्सिमम कीड़ा लगता है दांतों में। तो डेंटल फ्लॉस हो गया, दिन में दो टाइम ब्रश हो गया, प्रॉपर ब्रशिंग टेक्निक आप सीख सकते हैं। दूसरा कि फाइब्रस फूड हो सके तब तक हमको चबाना चाहिए, जिससे कि हमारे दांत ऑटोमेटिकली साफ होते रहें। और खाने में नियमितता, ये नहीं कि कहीं पे भी कभी भी मंचिंग कर लिया। अगर स्वीट्स, बच्चों को स्वीट्स बहुत पसंद होती है, अगर बच्चे स्वीट्स खाना भी चाहते हैं तो जब आप वो नॉर्मल खाना खा रहा है उसके बीच में अगर स्वीट देंगे तो वो भी साफ़ होती रहेगी। कभी भी दोपहर को, रात को इस तरह से दे दिया तो उसमें फिर कैविटी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
एक बड़ा सवाल है, आप कोई भी टूथपेस्ट के विज्ञापन देखिए तो सब कुछ मिल जाता है, लड़की मिल जाती है, मैच जीत जाते हैं, आईएएस में सिलेक्शन हो जाता है, सब कुछ हो जाता है सिवाय दांत की समस्या के दूर होने के।
<laughs> सही है, ये एक बड़ा
ये डॉक्टर के तौर पे कौन हमें को, क्या करना चाहिए?
देखिए, विज्ञापन वालों की अलग दुनिया होती है, उनका मोटिव रहता है कि किस तरह से मैक्सिमम कस्टमर्स को हम लुभा सके वो आइटम यूज़ करने के लिए। तो उसके लिए you know there are certain marketing gimmicks कि भाई उसमें नमक ज़्यादा है, मेरे टूथ में टूथपेस्ट में नमक है, मेरे में कोई लौंग है, ये है वो है। हाँ, लेकिन टूथपेस्ट का मेन काम क्या है कि वो ब्रश और दांत के बीच में एक लुब्रिकेटिंग मीडियम, साथ में उसमें फोमिंग एक्शन होता है, जिससे की वजह से जो चिपके हुए कण हैं वो साफ हो जाए। हाँ, साथ में जैसे ट्राइक्लोजान है या फिर लौंग है या ये सब चीज़ें, it gives an added effect, लेकिन ये सब चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता उस चीज़ से। हाँ, आप कितने मिनट तक ब्रश करते हैं, आप किस टेक्निक से ब्रश करते हैं, उसका फ़र्क पड़ता है। मेरे हिसाब से तीन minute minimum, three to five minutes of brushing twice a day, दो टाइम आपको ब्रश करना है, सुबह को और रात को, और प्रॉपर ब्रशिंग टेक्निक जिसमें कि हमारे बाहर का सरफेस है, चबाने वाला सरफेस है, अंदर वाला सरफेस है, वो सब अगर क्लीन कर सके तो मेरे हिसाब से कोई भी पेस्ट ठीक है। हाँ, ये बात जरूर है कि उस पेस्ट के अंदर एब्रेसिवनेस, जो कि मतलब जो खुरचने वाली चीज़ या उसके पार्टिकल साइज है, वो जितनी हो सके मिनिमम होनी चाहिए। तो वो पार्टिकल साइज जो एक साइंटिफिक स्टैंडर्ड है, उस साइज का अगर वो पेस्ट है तो definitely it can work for you.
Sir पहले एक सामान्यतः पचास साल के बाद लोगों को दांत की समस्याएं आती थी, अभी यंग एज में आने लगी। मसूड़ों का दुखना, सूजना, दांत का निकलना, कीड़े लगना, ये इनमें अब कोई वो एज लिमिट बची नहीं है।
Ajit ji, उसमें ऐसा है कि दांतों की समस्या पहले भी थी। हाँ, जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है वैसे वैसे आपके दांतों की जो रेजिस्टेंस है या दांतों में कीड़ा लगना है वो और मसूड़े के रोग होना, वो एक नेचुरल प्रोसेस है कि वो धीरे धीरे आपकी एज ज़्यादा होती है उस हिसाब से लगता जाता है। यंग एज में आपको कम होता है। पहले भी थी समस्याएं, लेकिन हाँ ये बात जरूर है कि अब हमारी जो लाइफस्टाइल चेंज हुई है उसकी वजह से दांतों की समस्या पहले से ज़्यादा यंग एज में होने लगी है। लेकिन मेन रीज़न ये है कि अब लोग दांतों के प्रति ज़्यादा अवेयर हो गए हैं, दांतों की समस्याओं के प्रति ज़्यादा अवेयर हो गए हैं। अब हमारे पास ज़्यादा फैसिलिटीज़ है, dentist आपको हर गली, हर बड़े रास्ते पे dentist आपको बिल्डिंग में मिल जाएंगे। So people have become more aware. Plus हमारी लाइफस्टाइल ऐसी हुई है कि जिसमें हमारे दांतों के रोग बढ़े हैं। लेकिन मेन मेरे हिसाब से तो क्योंकि अवेयरनेस ज़्यादा हुई है इसलिए लोग अपने दांतों के बारे में ज़्यादा जागरूक हो रखे हैं। हालांकि फिर भी मैं आपको बता दूं, इंडिया में, हमारे देश में हमारी जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें से I think कई लोगों को, maybe more than 50 to 60 percent लोगों को दांतों की समस्या कुछ कुछ है, लेकिन उससे हार्डली पाँच से दस परसेंट लोग ही dentist के पास जाते हैं। बाकी के लोग क्योंकि वो दांतों की समस्या उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं देती है, वो सुइयों से या कोई नाखून से दांतों को क्लीन कर लेते हैं, उसकी वजह से वो लोग नहीं जाते और फिर वो रोग इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि फिर आपको या तो दांतों निकलवाना पड़ता है या फिर दांतों की रूट कैनाल Treatment करनी पड़ती है, जो कि ज़्यादा खर्चीले और ज़्यादा दुखदायक Treatments होती हैं। तो मेरे हिसाब से हर व्यक्ति को एटलीस्ट छः महीने में या साल भर में एक बार dentist की मुलाकात लेनी चाहिए, ताकि अगर छोटे से छोटा कोई भी रोग हो, कोई कीड़ा हो, तो वो सिर्फ फिलिंग से हो सके। अगर आप उसको ऐसे खींचते रहे, ज़्यादा लंबा चलाया, तो फिर डेफिनेटली वो बड़ी समस्या पैदा कर सकता है।
एक इतने लंबे करियर में आपने कभी ये अनुभव किया कि जो अवेयरनेस थी, जो सिस्टम सपोर्ट था, वो सोसाइटी सपोर्ट था, वो नहीं मिला? क्योंकि दांत के बिना आप खा नहीं पाएंगे, पचा नहीं पाएंगे, फिर उसके साथ तमाम बीमारियां होती है। दांत के मरीज को ना लोग मरीज ही नहीं मानता।
इस चीज़ से मैं सहमत हूँ कि हमारे देश में अनफॉर्चुनेटली दांतों के रोग को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती है और लोगों को वो कॉस्मेटिक Treatment लगती है। मेरी गुजारिश है अपने जो सिस्टम से या हमारी गवर्नमेंट से कि जिस तरह से मेडिक्लेम के अंदर आपने दूसरी सब चीज़ें इंक्लूड की है, तो डेंटल कुछ, मैं ये नहीं मान रहा कि आप सारी की सारी कॉस्मेटिक Treatment से लेकर सब कुछ मेडिक्लेम में कवर करो, लेकिन कुछ बेसिक डेंटल के रोग हैं उनको डेफिनेटली कवर करने चाहिए, क्योंकि दांत जो है वो हमारा मुख द्वार है। अगर वो दांत ही ठीक नहीं रहेंगे तो आप खाना खाओगे वो अच्छे से चबा नहीं पाओगे, तो और प्लस आपका पचा हुआ खुराक अगर नहीं जाएगा तो आपके शरीर में अलग अलग टाइप की समस्याएं होंगी। तो मेरी ये गुजारिश है, ये रिक्वेस्ट है कि दांतों की कुछ समस्याएं जैसे हैं और उसकी जो Treatment है, सपोज रूट कैनाल Treatment हो गया या ब्रिज हो गया या फिर दांतों की क्लीनिंग हो गई, तो ऐसी जो बेसिक चार से पांच डेंटल Treatment है वो डेफिनेटली मेडिक्लेम में कवर होनी चाहिए। या कोई कोई भी जो कॉरपोरेट लोग होते हैं जो अपनी पॉलिसीज़ बनाते तो उसके अंदर ये कुछ डेंटल के रोग हैं उनको 100 परसेंट कवर करने चाहिए, ताकि लोग पैसों की वजह से कि उनको बर्डन नहीं आए और डेंटल Treatment नहीं करवाते हैं वो चीज़ ना हो, ताकि वो और ज़्यादा गंभीर समस्या में ना फंसें।
ये आपने जो कहा, मैं इस सवाल को पूछने वाला था, मेडिक्लेम में जो बीमारियां लिस्टेड हैं, डेंटल लगभग उसमें नहीं है। और आजकल तो आप किसी भी हॉस्पिटल में जाइए, एक स्मार्ट अमाउंट लगता है, तो वो एक बड़ा कारण बनता है। It's a part of health, हम इसको बीमारी मान ही नहीं रहे।
वो गवर्नमेंट पॉलिसी पे है। हमारी इंडियन डेंटल एसोसिएशन ने तो बहुत बार इस चीज़ को रखा हुआ है और हम भी ये चाहेंगे कि किसी न किसी तरह से इस चीज़ को, डेंटल की कुछ समस्याओं को और उसकी कुछ Treatment को मेडिक्लेम का हिस्सा बनाया जाए और उसके लिए जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स हैं, उसके लिए जो नेसेसरी प्रूफ है वो डेफिनेटली होने चाहिए। और dental in fact foreign countries के अंदर जो लोग रेगुलर डेंटल चेकअप जो करवाते हैं उसका कारण यही है कि उनके इंश्योरेंस में कुछ बेसिक ट्रीटमेंट्स कवर्ड हैं। अगर आप महंगे से महंगी डेंटल Treatment भी करवाना चाहते हैं तो वो फिर भले कोई पेशेंट अपनी पॉकेट से, लेकिन एक बेसिक अमाउंट जो है, एक डिसेंट अमाउंट
मैं कॉस्मेटिक इस डेंटल की बात नहीं कर रहा, मैं डेंटल एट the patient और डॉक्टर की बात कर रहा हूँ, ब्यूटिशियन की और पेशेंट की बात नहीं कर रहा।
हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट मैं बोल रहा हूँ ना कि जैसे कुछ समस्या जो है, सपोज विजडम टूथ है, अक्ल दाढ़ है, अब वो यंग एज में 18 से 25 साल की एज में जो उसका दर्द होता है, बहुत भयंकर दर्द होता है किसी किसी को। अब अगर वो डेंटल सर्जरी, छोटी सी सर्जरी है हालांकि, अब उसके अगर आप पाँच से दस हज़ार रुपये का खर्चा भी अगर आप मेडिक्लेम में नहीं देते हो तो I think वो नाइंसाफ़ी है। जब वो वो जो व्यक्ति जो है पूरी ज़िंदगी अगर मेडिक्लेम के पैसे भरता है, अब वो अगर ये डेंटल Treatment जो कि उसको इतनी परेशान कर रही है, अब उसकी Treatment के लिए भी नहीं देता तो वो तो नाइंसाफ़ी है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि एक बेसिक डिसेंट सम जो है वो आपको मतलब बेसिक Treatment जो है वो मेडिक्लेम में कवर होनी चाहिए।
अंतिम सवाल सर, एक ये तो मेडिक्लेम में जब होगा तब होगा, मेडिक्लेम की नौबत नहीं आए इसके लिए क्या करना चाहिए? क्योंकि आपका तो पूरा सब कोई पेशेंट है, दांत तो सबके हैं।
बहुत सही बताया आपने कि देखो हमारे तो पेशेंट नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ डेफिनेटली हर एक व्यक्ति जो है जिसके मुंह के अंदर दांत हैं वो एटलीस्ट हमारे लिए एक न एक बार उनकी डेंटल विजिट तो बनती है, भले आपको कोई समस्या नहीं हो। मैं तो ये चाहता हूं कि समस्या भविष्य में भी नहीं आए, इसके लिए भी आपने देखा होगा स्कूलों में regular dental health checkup camp होते हैं, हम रेगुलरली कैंप करते भी हैं। तो वो इसी कारण से कि एक तो हम हमारा डेंटल का एजुकेशन बच्चों में और स्कूल में इम्पार्ट कर सकें कि भी नॉर्मल डेंटल हेल्थ कैसे रखी जाए आपकी, ठीक। दूसरा कि आपको खाने की हैबिट्स जो हैं, ब्रश करने की हैबिट्स जो हैं, कौन सी ऐसी हैबिट्स है जो उससे बचा जाए ताकि आपके दांत और शरीर को नुकसान न हो, तो ये हम रेगुलरली चेकअप के बेसिस पर करते हैं। और मैं मेरे जो व्यूअर्स हैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि there are certain golden rules, कुछ सुनहरे नियम हैं दंत मतलब सुनहरे दांत के लिए, आपकी दांतों की स्वास्थ्य ठीक रहे उसके लिए। वापस से मैं रिपीट करूंगा, पहली दो टाइम ब्रश करना। मित्रों आप मानोगे अभी भी हमारे देश में शायद ही पाँच परसेंट लोग भी ऐसे नहीं होंगे जो सुबह को रात को दोनों टाइम ब्रश करते हैं। तो मेरी बहुत ही अर्नेस्ट रिक्वेस्ट है कि आप सुबह को रात को मतलब सोने से पहले जो खाना खाओ, लेकिन साथ रात को सोने से पहले एक बार अच्छे से ब्रश कर लिया जाए, सुबह भी करना ही है। दूसरा फ्लॉसिंग, डेंटल फ्लॉसिंग जो कि दो दांत के बीच में साफ करने के लिए, उससे इवन आपके मुंह की दुर्गंध भी नहीं आएगी। क्योंकि
अपने यहाँ टंग क्लीनर इस्तेमाल होता है।
अब वो टंग क्लीनर जो है, क्योंकि हमारे बरसों से वो चलन हो रहा है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि वो टंग क्लीनर के अंदर जो मेटल की जो वो टंग क्लीनर होती है, देखो जीभ की सफाई करना अच्छी बात है, लेकिन वो थोड़ा विग्रस हो जाता है और वो जीभ के ऊपर के जो टेस्ट बड्स हैं उसको नुकसान पहुंचाता है। तो मेरे हिसाब से जेंटली इवन देखो टंग की नेचुरल क्लींजिंग मैकेनिज्म भी होती है, शरीर जीभ को ऑटोमेटिकली भी साफ करता है, लेकिन नॉर्मली मैं ये कहना चाहूँगा कि जो आपका ब्रश जिससे दांत साफ कर रहे हैं उसी से अगर एक पाँच सेकंड के लिए भी आप अगर अपनी टंग को भी हल्के हाथों से ब्रश कर लो तो वो उसके ऊपर का लेयर जो है निकल जाएगा। तो मेरे हिसाब से वो जो मेटल वाला टंग क्लीनर है वो नहीं यूज़ करना चाहिए, दूसरे मार्केट में अवेलेबल है। तीसरा, दो खाने के बीच में हो सके तब तक बीच में मंचिंग नहीं करना चाहिए। अगर करते भी हैं तो हो सके तब तक आपको खानों के टाइम पे ले लो, जब आपका मेन मील्स है तब आप खाना खा लो, बीच में स्वीट्स वीट्स बच्चों को देना है तो तब दे सकते हो। और फाइब्रस खाना खाना है ज़्यादा से ज़्यादा, दांतों को मुश्किल मतलब थोड़ी जैसे नट्स हैं, गाजर है, मूली है, ऐसी रॉ चीज़ें हैं वो खाने की आदत डालो ताकि आपके मसूड़े भी दांत के साथ साथ में मजबूत हो सके।
तो आपने देखा, हमें तीन नई चीज़ें मुझे निजी तौर से पता चली कि tongue cleaner, metal tongue cleaner का इस्तेमाल नहीं कीजिए। एक बार साल में dentist के पास जाइए, नहीं जाएंगे तो किसी दूसरे डॉक्टर के पास जाना होगा, वो ज़्यादा महंगा होगा। और तीसरा, अपने दांतों का ख्याल रखिए, गोल्डन रूल को फॉलो कीजिए ताकि आपकी मुस्कान कायम रहे। यह शो कैसा लगा हमें एनजीएन में बताइएगा। Dr Agarwal से यदि आपके कोई सवाल है तो वो हमें कमेंट्स बॉक्स में पूछिएगा ताकि हम दोबारा इनसे आपके सवालों के साथ मिल सके। नमस्कार।